हाई फ्रेंड पैसे आप लोग उम्मीद करती हूं आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे और आज मैं चॉकलेट फिलवर का केक बनाने जा रही हूँ और आज ही क्यूं में तो रोजी चॉकलेट फिलवर का केक बनाती हूँ और इसको हैना मैं 6 इंच वाले टिन में बेक करी ह तो जब भी आप केक बनाएना तो भले आपका केक उपर ड्राय रहे रहे बहले चिपची बना रहे लेकिन तो भी आप उसको जरूर रिमूव करें उससे क्या रहेगा कि आपका हैना केक perfect बनेगा कि कभी आपके केक में गरबड़ नहीं होगा और आप लोग सोच रहे होंगे क इसको रिमूव ना करने से क्या अगरबड़ हो सकता है तो ले ही लेगा क्योंकि आप इसको अपने केक में उल्टा लगाओगी यह बात तो मुझे भी पता है लेकिन जब कभी आगर आप उल्टा लगा दियो और आप वो तीयर वाला केक बनाए ना तो यह फिसल जाएगा यह यह क्रीम में उतना परफेक्ट है चिपकेगा नहीं तो आप लोग जरूर इसको रिमूव करें और यह मेरा प्रिस्टीन कंपनी का प्रिमिक्स है और इसमें मैं थोड़ा सा आयल डालकर और पानी डालकर है इसका बेटर बनाकर 6 इंच वालिटिन में बेक करी हूँ और आप और आपके नियर में कोई अलग ब्रांड का भी रहना तो ले सकते कोई प्रॉब्लम नहीं है सारे प्रिमिक्स बेस्ट रहते हैं और आप लोग अगर सीख रहे ना तो रेडिमेट से सीखें क्योंकि उससे क्या रहेगा आपका केक बनेगा तो आपका मन खराब नहीं होगा क आप सारा इंग्रिडियंस लेंगे लेकिन अथना पर्फेक्ट आपका नहीं बनेगा जब इस्टाइडिंग में हम सीखते हैं तो हमको अतना और नहीं रहता है कि कितना मतला पर्फेक्ट इसका बेटर बनाएं कितने टाइम तक बेक करें कितना प्री हीट होना चाहिए तो यहथा है JUG करते हैं तो विखे हैं पना बोर्ट और के परकेम लगाए ना ये base जो हमें रखी हूँ अभी आप केक का इस पॉंची देखें हैं वो भी फिसलता है और मैं थोड़ा सा पानी ली हूँ और उसके अंदर थोड़ा सा शुगर डाली थी और उसके अंदर है न मैं गनास एट करी हूँ और गनास की भी quantity आपको बता दूँ कि अगर आप हाफ क जी का बना रहे हैं तो उसमें 100 गराम गनास डालेंगे ना तो केक कर टेस्ट काफी ज्यादा अच्छा रहेगा लेकिन आप है ना उससे थोड़ा कम भी कर सकते हैं ऐसा नहीं है कि आपको 100 गराम ही डालना है यह आपको और ज्यादर टेस्टी चाहिए तो आप उससे करना है कि आपको है ना टाइम तक इसको रखना सेट होने के लिए अगर आप है ना इमर्जेंसी में बना कर तुरंत देने वाले हैं ना तो सोकिंग थोड़ा सा कम करें नहीं तो क्या रहेगा कि सामने अगर तुरंत कटिंग हो जाएगा केक तो यह केक है ना आपका पानी- यहां पर क्या पता क्यों मेरा मोबाइल है नहीं हो रहा है मुझे आइडिया ही यहां मिल रहा है कि और में विप क्रीम लगा दी रूफ सक गनाज डाली हो और आप देखे होंगे ना कि मैंस पॉंज के उपर भी गनाज़ डाली हो लेकिन अगर आपको इस पॉंज के उपर चैनास वगर आपने केड communion करेंगे तो आपको समझ सकते हैं कि वह उत्रा ही ज़्यादा टेश्ञाण ऐसमादे मेरा दूसरा लेर है आप लोग देखें होंगे हैं तो इस एंड़ करें आप लोग तो निचे भी रखेंगे तो कोई दिकत नहीं और यहां पर देख रहे होंगे कि diese कौई लीए अधे universe बराबर रहती है ना तो क्या रहता है बेकरी स्टाईल लिखता है तो मैं उम्मीद करती हूं कि आप हैना ऐसे चोटे-चोटे टिप्स अपने केक पर फॉलो करेंगे तो आपका केक हैना पर्फेक्ट ही बनेगा इसमें वापिस से गनाज जाएगा आपको तीनों लियर हैना ऐसे ही कंप्लीट करना है इस पहुंच जाएगा तो अग उससे बात है अगर नहीं टालना तो आपफुक्क कर सकते एं क्या रहता है अगर आप घर के लिए बना रहे हैं तो कोई बात नहीं लेकिन अगर आप कारेक्ट को दे रहे हैं तो भईं कमोश मुड़न करते ना रहता है तो आप अपने केडियन जोबिक संदें चरहरे हो उसमें कमी पूहरे हैं और रॉप्र कैडि Y यह आप केक सेल होगा और identical करम कोट कर रही हूं कल मैं लाइव में आई तो किसी ने पूछा था था है है कि करम कोट क्या होता है कि यहीं को नो करूद करूद connecting और क्राम जाएं से कूटिंग कर देते हैं इसके भाद इसका फाइनल लासिंग बनाते तो आप को जो बोलना है चली इंपोर्टेश्ट बनाये हैं और जब भी आप अपना पूरा केक कवर कर दें उसके बाद प्लेट नाइफ लेकर इसको इसमच कर दें उसके बाद अपने केक की फाइनल फिनिशिंग करें और जब भी आप इसका फाइनल आइसिंग करें तो पाइपिंग बेग से करेंगे न तो ज्यादा बेश रहेगा क्र तो मेरे ख्याल से तो यह उल्म को नहीं जमता लिकिन अगर आपको नहीं जमता हुआ तो आपको डायरेक्ट भी कर सकते हैं तो ऐसा है तो आप उसमें थोड़ा सा वईड क्रीम भी ढाल र。」 या थोड़ा वईसे ही चम मस्य करेंंग़ तो भी हो जाएगा या अगर आप या थोड़ा सा पानी का छीटा मार के भी करें तो भी हो जाएगा लेकिन फाइनल के टाइम पर आप लोग क्रिम थोड़ा स्मूध यूज़ करें उससे क्या रहेगा कि आपकी फाइनल फिनिशिंग बहुत अच्छी होगी और यह गनाश है ना मैं च्छान कर डाली हूं क्योंकि है ना मैं पुरी चान कर डालूंगी ना तो शाइनिंग और परफेक्ट रहता ह और आप लोग देख रहे होंगे कि शाइनिंग परफेक्ट है अगर आपको इससे एक्स्ट्रा चाहिए तो आप इसके अंदर थोड़ा सा बटर भी डाल सकते हैं वैसे मैं कुछ भी नहीं डाली हूं आसका रेशू है ना आप लोग टूवन कर रखें और यहां पर मैं आप झाली है तो नहीं कर दो जाफनी कि शुष नहीं कर दो कर दो दो कर रहें रहें पर भी तो आफें दो कर दो कर दो बटर भी वैंते हैं है झाली है टूह बट